दकनों और पूर्व अभासों के अधार पर हम भविष्चे के सुख दुख की कलपना करते हैं भविष्चे के दुख का कारण धूर करने के लिए हम आज योजना बनाते हैं किंतु तल के संकट को आज निर्मूर करने से हमें लाप मिलता है या आनी पहुँचती हैं ये प्रश्ट हम कभी नहीं करते हैं तक्ते तो ये है कि तंकट और उसका निवारन साथ जनते जेक्ति के लिए धी और तृष्ची के लिए भी नहीं आप अपने भूतकार का प्रण कीजिए ये थी हास को देखें आप सुरंधी ये जान पाएंगे कि जब जब संकट आता है तब तब उसका निवारन करने वाली शक्ती भी जन लेती हैं यही तो जगत का चलन है वस्तत संकट ही शक्ती के जन का कारण है प्रतेक वेक्ती जब संकट से निकलता है तो एक पद आगे बड़ा होता है अधिक जमरता है आत्म विश्वास्ते अधिक भरा होता है ना केवल अपने लिए अपने लिए अपने विश्व के लिए भी क्या ये सकते नहीं वास्तव में संकट का जन है एक अफस्तर का जन अपने आपको बदलने का अपने विचारों को उचाई पर करने का अप्द अपनी आत्मा को बलवान और ज्यान मंदित बनाने का जो ये कर पाता है उसे कोई संकट नहीं होता लाकिन तु जो ये नहीं कर पाता वो तो स्वयम एक संकट है विश्व के लिए विचार कीजिए कभी कभी कोई घटना मनुष्य के जीवन की सारी योजनाओं को तोड़ देती और मनुष्य उस आगात को अपने जीवन का केंद्र मान लेता पर क्या भविश्य मनुष्य की योजनाओं के आद्भार पर नर्मित होते हैं नहीं जिस प्रकार किसी उचे परवत पर स्थर्व प्रथम चड़ने वाला उस परवत की तलाई में बैठ कर जो योजना बनाता है क्या वही योजना उसे उस परवत की चोटी तक पहुंचाती है नहीं वास्तव दे वो जैसे जैसे उपर चड़ता है वैसे वैसे उसे नहीं नहीं चुनौतियां नहीं नहीं विडम बनाए नहीं अव्रोध मिलते हैं वो परवत को अपने योग्य नहीं बना पाता जेवल स्वैम को परवत के योग्य बना सकता है क्या जीवन के साथ भी ऐसा ही नहीं जब मनुष्य जीवन में किसी एक चुनौति को एक अव्रोध को अपने जीवन का केंद्र मान लेता है अपने जीवन की गति को ही रोग देता है, तो वो अपने जीवन में सफल नहीं बन पाता, और ना ही सुख और स्टान्थी प्राप कर पाता, और ठाथ, जीवन को अपने योग्य बनाने के बदले, स्वयम, अपने को जीवन के योग्य बनाना ही, सफलता और सुख का एक मात्र मार्ग नहीं स्वेम विचार कीजिए जीवन का हर अच्छन निर्णे का अच्छन होता है प्रतेक पद पर दूसरे पद के विशे में कोई निर्णे करना ही पड़ता है और निर्णे निर्णे अपना प्रभाव छोड़ जाता है आज किये गए निर्णे भविश्य में सुख अत्वा दुख निर्मित करते हैं ना केवल अपने लिए अपने परिवार के लिए भी आने वाली पीडियों के लिए भी जब कोई दुविधा सामने आती है तो मन व्याकुल हो जाता है अनुष्य से भर जाता है निर्णे का वोक्षण युद बन जाता है और मन बन जाता है युद भूमी अधिक्ता निर्णे हम दुविधा का उपाय करने के लिए केवल मन को शांत करने के लिए लेते हैं पर क्या कोई दौडते हुए भोजन कर सकता है नहीं तो क्या युद से जूचता हुआ मन कोई योग्य निर्णे ले पाएगा वास्तव में शांत मन से जब कोई निर्णे करता है तो अपने लिए सुखत भविष्य बनाता ही किन्तु अपने मन को शांत करने की लिए जब कोई निर्णे करता है तो वो विक्ती भविष्य में अपने लिए काटो भरा व्रिक्ष लगाता है स्वयम विचार कीजिएगा जीवन ने आने वाले संघर्षों के लिए जब मनुष्य स्वयम को योग्य नहीं मानता जब उसे अपने ही बल पर विश्वास नहीं रहता तब वो सब गुणों को त्यार कर दुरगुणों को अपनाता है पस्तुता मनुष्य के जीवन में दुर्जनता जन ही तब लेती है जब उसके अंतर में आत्म विश्वास नहीं होता आत्म विश्वास ही अच्छाई को धारन करता है यह आत्म विश्वास है क्या? जब मनुष्य ये मानता है कि जीवन का संघर्ष उसे दुर्बर बनाता है तो उसे अपने उपर विश्वास नहीं रहता वो संघर्ष के पार जाने के बदले संघर्ष सिर्ष छूटने के उपाय ढूनने लगता किन्तु जब वो ये समझता है कि ये संघर्ष उसे अधिक शक्ती शाली बनाते है ठीक जैसे व्यायाम करने से देह की शक्ती बढ़ती तो प्रतेक संघर्ष के साथ उसका उत्ताह पड़ता अर्थाथ आथ तो विश्वास और कुछ भी नहीं बन की शिपी जीवन को देखने का दृष्टी कोण मात रह और जीवन का दृष्टी कोण तो मनुष्य के अपने वश्वे होता है स्वयम विचार कीजे पिता सदा ही अपने संघर्ष के सुक्त की कामना करते उनके भविश्य की चिंता करते रहते इसी कारण वर्ष्ट सदा ही अपने संघर्ष के भविश्य का मार्ग सुयम निश्चित करने का फ्रेस्न करते रहते जिस मार्ग पर पिता स्वयम चला है जिस मार्ग के कंकर पत्थर को स्वयम देखा है मार्ग की छाया मार्ग की धूप को स्वयम जाना है उसी मार्क पर उसका फुत्र भी चले। यही एक्षा रहती है हर पिता कि लिसन दे उत्तम भावना है यह किम्तू तीन प्रश्णों के उपर विचार करना हम भूल ही जाते हैं। कौन से प्रफम प्रश क्या समय के साथ प्रतेक मार्ग बदल नहीं जाते क्या समय सदा ही नई चुनाथियों को लेकर नहीं आता तो फिर बीते हुए समय के अनुभव नई पीडी को किस प्रकार लाब दे सकते हैं दूसरा प्रश क्या प्रतेक संतान अपने माता-पिता की मिश्वर देते हैं तो जस मार्ग पर पिता को सफलता मिली है विश्वास है कि उसी मार्ग पर उसकी संतानों को भी सफलता और सुख प्राप्थ होगा तीसरा प्रश क्या जीवन के संघर्श और चुनाथियों लाबकारी नहीं होती क्या प्रतेक नया प्रश्ण एक नए उ करना कहलाएगा या आनी पहुचाना चत्ता जिस प्रकार संतान के भविश्य का निर्मान करने के बदले उसके चर्चान के संतानों की जीवन का मार्ग निश्चित करने के बतले उन्हें नई संघर्षों के साथ जूजने के लिए मनों बल वज्ञान देना अधिक लाबदायक नहीं होगा तो एम विचार कीजे मनुष्य की सबसे बड़ी दुर्बलता क्या होती है सूची थन प्रेम अहंकार मनुष्य की सबसे बड़ी दुर्बलता होती है उसके रहस से चाहे आप कितने भी शक्तिशाली क्यों ना, कितने भी प्रबल क्यों ना, परन्तु उसके रहस से उसके नाश की चा भी होती है इसलिए यदि प्रबल रहना है, शक्तिशाली रहना है, समर्थ रहना है, तो अपने रहस्य को किसी को भी न बताए, ना मित्र को और ना ही शत्रू को, चुकि समय पढ़ने पर कब कौन शत्रू हो जाए, ऐसा कहना संभव नहीं, विभीशन को रावण के अमरित कुंड का ग्य कि आप अपने रहस्य को स्वयम तक ही सीमित रखें, मनुष्य जीवन की परिक्षा में सफल होने के लिए क्या नहीं करता है, वो परिश्रम करता है, दोड़ भाग करता है, और ये सब करने के पश्चाद भी जब उसका काम नहीं बनता, तो वो नकल करता है, है ना, तनिक ल विध्याले में जब आप परिक्षा देने जाते थे, तो क्या होता था, आप ना से, परन्तु कोई ना कोई सफलता पाने के लिए नकल करता ही था, और उत्तीन भी हो जाता था, है ना, परन्तु जीवन की परिक्षा ऐसे नहीं होती, नकल करने वाला सफल नहीं होता, कारण बिद्याले में सबके प्रश्नपत्र एक होते थे परंतु जीवन के प्रश्नपत्र और उनकी कटनाई सबके लिए भिन्न होती तो निश्चित रूप से उनके उत्तर भी भिन्न होंगे ना इसलिए यदि आपको जीवन में सफलता पानी है तो नकल ना कीजिए स्वयम के प्रश्नों का उत्तर स्वयम ढूंडी और सफलता आपकी ही होगी मनुष्य का जीवन हार और जीट विजय और पराजय सफलता और आसफलता के मध्य जूलता रहता है आपके साथ भी ऐसा होता होगा है ना जब आप सफल होते हैं किसी चुनौती पर विजय पाते हैं तो मन प्रसन्नता से आनंद के उपवन में जूमने लगता है और जब आप आसफल होते हैं तब मन दुख और पीड़ा के सागर में डूबने लगता है परंतु वास्तव में सफलता और आसफलता है क्या तनिक ध्यान से सोचिए ये केवल हमारी मनुस्थिती मात्र है हमारी पराजय तब नहीं होती जब हमारा शत्रू विजय पराप करने हमारी पराजय तब होती है जब हम पराजय स्विकार करने हम आसफल तब नहीं होते हैं, जब हम लक्ष न पासके, हम आसफल तब होते हैं जब हम प्रयास करना बंद कर दें इसलिए प्रयास करते रहें, और हार ना माने जिस दिन आप हार स्विकारना बंद कर देंगे, जीत आपके चरणों में होगे आप सबने बर्गत के व्रिक्ष को तो देखा ही होगा क्या आपको ग्यात है बर्गत के व्रिक्ष के बीज का आकार राई से भी छोटा होता है परंतु बर्गत का व्रिक्ष संसार के महाकाई व्रिक्षों में जाना जाता है जब उसका जन्म होता है तब उसमें वो जटाए वो शाखाए नहीं होती परंतु जैसे जैसे उसका विस्तार होता है जैसे जैसे वो अधिक शाखाओं का भार उठाता है अधिक पत्तियों का सिर्जन करता है वैसे वैसे उसकी शाखाए जटाए बनकर जड़ तक पहुँचती है और इस व्रिक्ष को सहारा देती है ये जीवन का बहुत महत्वपूर्ण पत है बिना लोग लालच, चुबकार रिकर, अन्य लोगों की सहायता करें धीरे धीरे आपने जिनकी सहायता की, वो आपके सहायत बनते जाएंगे आपकी जड़ों को और बलशाली बनाएंगे आयू, मान और आकार बढ़ाएंगे सह जीवन, सहायता और निश्काम कर्म आपको मृत्यू के पश्चात भी मरने नहीं देगा आपको अमर रखेगा हमारा शरीर प्रकृती का एक महान अविश्कार है इससे जटिल संग्रचना संसार में और कोई नहीं हमारा शरीर जितना जटिल है, यदि इसे ठीक से जाना जाए तो इससे अधिक सरल ग्यान देने वाला और कोई नहीं हमारे शरीर में पंच इंद्रिया होती है, जो हमें भाव, गुण और वस्तुओं का बोध कराती है हमारे पास आखें, नाखें, स्पर्ष के लिए तवचा है, कान है, और जीवा है सबका भिन भिन कार है, आखों से देखना, कानों से सुनना, नतनों से स्वास लेना तवचा से स्पर्ष करना, और जीवा से स्वाद लेना, परन्तु क्या आपने कभी सोचा कि प्रकरती ने हमें दो आखें दी, दो नतने दी, दो कान दी, स्पर्ष के लिए ये पूरा शरीर दी परन्तु जीवा केवल एक दी, ऐसा क्यों? क्योंकि प्रकृती चाहती है कि हम देखे अधिक सुने अधिक और ज्ञान अधिक अर्जित करें बोले कम क्योंकि अधिक वाचाल नाश को निमंत्रण देता है स्मरन रखेगा कि सदा यही कहते आए कि यदि आगे बढ़ना है तो अपनों का साथ दो सत्य कहते हैं अपनों का साथ देना ही चाहिए परन्तु साथ देने से पूर्व ये अवश्य पहचाल देना चाहिए कि अपने है कौन क्या आपने वही होते हैं जिनके साथ हमारा रक्संबंध होता है या अपने मित्र अपने वो होते हैं जो हमें सदकार के लिए प्रेदित करें हमें आगे बढ़ाएं हमारा साथ दे और वो जिनका साथ देने से समाज का नाश्य धर्म की हानी हो वो सगे हो करके भी सगे नहीं होते इसलिए जब अपनों की परिभाशा का चुनाव करें तो उन्हें अपना माने जो आपका साथ दे उन्हें नहीं जो हमें अध्यान के मार्ग पर ले जाएं आप जिन से प्रेम करते हैं सदा उनके समीप रहना चाहते नहीं चाहते कि कभी अपनों से दूर होना पड़े बिछड़ना पड़े परन्तू एक समय के पश्चार अपनों से दूर हो जाना उन्नती के लिए अवश्चक है आप माता पिता है यदि आप अपनी संतान के जीवन के हर पक पर उनका मार्ग दर्शन करते रहेंगे तो आपके संतान स्वैम मार्ग चुनना कैसे सीखेगी मार्ग के काटों से स्वैम को बचाना कैसे सीखेगी इसे लिए एक समय के पश्चार अपनों से बनाई गई दूरी सदा लाब दायक रहती है आज मैं आप सबको एक कथा सुनाता हूँ एक दिन प्राता एक व्यापारी अपने घर से निकला घर से निकलते ही एक बिल्ली ने उस व्यापारी का मार्ग काट दिया व्यापारी घबरा गया वो फिर से घर लोड़ गया और शुब घड़ी की प्रतीक्षा करने लगा और जब वो पुना अपने घर से निकला तब वो वाहन जा चुका था जिससे राजा तक पहुँचकर उसे भेड़ते नी थे राजा को भेड़ नहीं मिली राजा क्रोधित हो गय राजा ने उस व्यापारी का व्यापार बंद करवा दिया इस कारण व्यापारी क्रोधित होकर घर पर अपनी पत्नी से लड़ बैठा पत्नी अपने बच्चों समेथ मैके वापस चली गए और उस व्यापारी की जीवन में यदी कुछ रह गया था तो केवल अंधकार और इन सब का कारण वो उस बिल्ली को मानता रहा जिसने उसका मार्ग काटा था ऐसा ही एक दूसरा व्यापारी राजा को भेड़ देने निकला और उस व्यपारी का मार्ग भी एक बिल्ली ने काट दिया वो व्यपारी तनिक घबराया परंतु उसने आगे बढ़ना अधिक उचित समझा राजा तक वो समय पर पहुँचा उसने राजा को भेट दे राजा प्रसन्य हुए और राजा ने व्यपारी को अपना व्यपार दूनों के साथ एक ही प्रकार की खटना हुई परंग्तु दोनों की प्रतिक्रिया घिन्न थी ऐसा ही हमारा जीवन भी है हमारे जीवन में प्रारब्द का अपना स्थान है परंग्तु उससे कई अधिक महत्वपूर्ण हमारी प्रतिक्रिया हमारे सोच का प्रभाव है चुकि यही हमारे जीवन को आकार देते हैं इसलिए अपनी सोच को सकारात्मक रखिए आपका जीवन सदैव आनंद मैं हम सभी अपने जीवन में कोई ना कोई कार रे करते हैं कार करते हैं तो ठकान की अनुभूती होती है और यदि ठकान ना उत्रे तो कार करने का मन नहीं करता हम आशा करते हैं कि कदाचित एक दिन में 24 के स्थान पर 26 घंटे होते तो अराम करने के लिए हमें और अधिक समय मिल जाता हमें ऐसा आनुभव होता है कि हम बहुत अधिक कार कर रहे हैं है ना परन्तु क्या आपने गभी सोचा है कि जो लोग संसार में सफल हैं उनके पास भी सफल होने के लिए दिन में केवल 24 घंटे थे तो फिर वो सफल क्यों है इसका एक छोटा सा रहस्य है वो वो कारे चुनते हैं जो उन्हें प्रिये जिसे करने में उन्हें आनंद आता है उन्हें लगता ही नहीं कि वो कार कर रहे हैं उन्हें लगता है कि वो प्रतीपल आनंद मना रहे हैं और जब आप आनंद मनाते हैं तो ठकान कैसे हैं इसलिए यदि आप जीवन में कोई भी कार करें त सफलता आपको मिलेगी कभी सोचा है हमारा जीवन भी उस रेत की घड़ी की भाती है जो रेत नीचे गिर चुकी है वो हमारा अतीत है जो अब भी उपर है वो हमारा आने वाला भविश्य है और वर्तमान ये संकुचित स्थल है जहां से धीरे धीरे करके रेत गिर रही है अर्थार हमारे पास जीने के लिए यही एक शन है उसका उपयोग कैसे करना है ये हम पर निर्भर करता है जो बीट गया उसका दुख मनाना है या जो भविश्य में होने वाला है उसकी प्रतीक्षा में क्रोद करना है सब कुछ करने के लिए यही एक शन है प्रसन रहना है तो उसके लिए भी यही एक पल है प्रतीक्षा करते रहोगे तो ये पल भी भूत काल में बदल जाएगा इसलिए आनंद के लिए परुकार के लिए प्रतीक्षा ना कीजी आपके पास जो पल है उनका भरभूर सदुप्योग कीजी चुकि इस घड़ी को पलटकर आप फिर से समय अवश्य गिन सकते हैं परन्तु अपना बीता हुआ समय आप बाबस नहीं लोटा पाएंगे मनुष्य भी बड़ा विचित्र प्राणी है अपनों से नीचे के अस्तर के लोगों को वो हे द्रिष्टी से देखता है उनका उपहास उड़ाता है उनसे बार बार कहता है कि तुम्हारा कुछ नहीं हो सकता तुम भविश्य में कुछ नहीं कर पाओगे जब मनुष्य के पास धन संपत्ती मान होता है तो वो दूसरों का आदर नहीं करता परन्तु वो एक बात भूल जाता है कि उससे भी अधिक शक्तिशाली कोई अस्तित्व में है और वो है समय काल काल अपना चक्र कब बदलेगा ये कोई नहीं जानता कोईला भी समय के साथ साथ हीरे में परिवर्थित हो जाता है इसलिए जीवन में कभी भी किसी का भी उपहास नहीं उड़ाना चाहिए गर्भ अभिमान और अहंका ये तीनों सुनने में एक जैसे लगते हैं परन्तु तीनों का अर्थ भिन्न होता है और परिणाम भी तीनों का आरंब प्रेम से होता है स्वयम से प्रेम परिश्रम हमारे मन में गर्व को जन देता है और सफलता अभिमान जगाती है यहां तक ठीक है परन्तु जब ये भावना अहंकार बन जाती है तब वो समस्या बन जाती है चुकि सबसे बुरा अन अहंकारी का ही होता है परन्तु मनुष्य के लिए पहली यही है कि पहचाना कैसे जाए यह अहंकार जग गया है और उसका दमन अवश्यक है इसका उत्तर मैं नहीं आपका मन देगा जब तक आप स्वयम से प्रसन है जब तक आप सबसे उचा उठने का प्रयास कर रहे हैं तब तक ठीक परन्तु जब आपके मन में दूसरों को नीचा समझने का भाव आ जाए तो सावधान हो जाईए चुकि यही अहंकार है जो वास्तों में आपको हीन कर रहा है आज मैं आप सब को एक कहानी सुनाता हूँ एक दिन गोखुल में दो व्यापारी आए एक व्यापारी शहद का था बड़ा मीठा शहद था उसका परंतु वो गोखुल में टिक नहीं पाया उसके व्यापार ने घाटा खाया और शीग्र ही वो गोखुल छोड़कर चला गया और दूसरा व्यापारी मिर्च का था पहले दिन वो एक पोटली लाया और दूसरे ही दिन वो पूरी बैल गाड़ी भर कर लाया और धीरे धीरे पूरी मतुरा में उसकी धाक चम गए मुझे बड़ा आश्चरे हुआ तो मैंने बाबा से पूछा कि ऐसा क्यों कि एक मीठे शहद का व्यापारी कंगाल हो गया और एक मिर्च का व्यापारी धीरे धीरे नगर सेथ बन गया बाबा मस्कुराए और उन्होंने कहा कि मीठी बोली बोलने वाले की तीखी मिर्च भी बिख जाती है और जो कड़वी बोली बोलता है उसका मीठा शहर भी नहीं बिखता वाँ कितने उत्तम विचार है उनके और उचित ही है मनुष्य अपने जीवन में सदैव अपने वचनों से उठता है और अपने वचनों से ही गिरता है इसलिए अपने जीवन में सदैव मीठी बोली बोलने का प्रयास कीजिए आपका जीवन सरल हो जाएगा मनुष्य की सबसे बड़ी दुर्बलता क्या होती है सूची, धन, प्रेम, अहंकार मनुष्य की सबसे बड़ी दुरबलता होती है उसके रहस से चाहे आप कितने भी शक्तिशाली क्यों ना, कितने भी प्रबल क्यों ना परंतु उसके रहस से उसके नाश की चाभी होती है इसलिए यदि प्रबल रहना है, शक्तिशाली रहना है, समर्थ रहना है तो अपने रहस्य को किसी को भी न बताए ना मित्र को और ना ही शत्रू को चुकि समय पढ़ने पर कब कौन शत्रू हो जाए ऐसा कहना संभव नहीं विभीशन को रावण के अमरित कुंड का ग्यात था इसलिए प्रभुश्री राम रावण का बद करने में सभल हो सके इसलिए उचित यही है कि आप अपने रहस्य को स्वयम तक ही सीमित रखें युवा अवस्था भी हमारे जीवन का कितना सुन्दर काल होता है न पाहू में बल मन में कुछ बड़ा कर जाने की चाह आखों में भविश्य के सुन्दर और गोमल सपने और इसी अवस्था में मनश्य के भीतर पनपता है प्रेम किसी को देख कर उस पर मन मोहित हो जाता है और फिर मनुष्य अपना सब कुछ उस पर नवचावर कर देना चाहता है फिर प्रेम की परिनिती होती है विवाह में क्यूँ? सब को अपने खटे मीठे संस्मरण स्मरण हो आए न परंतु यहीं से अधिकतर माता पिता और संतान के मद विचारों का विरोध प्रारंब हो जाता है संतान को लगता है कि उसका चुना जीवन साथी ही उसके लिए उप्यूपत है और माता पिता को लगता है कि संतान अंजाने में भूल कर रही है संतान का तर्क होता है कि उसे विवा किस से करना है ये उसका अधिकार है और माता पिता का तर्क ये होता है कि अब भी जीवन साती चुनने की समझ संतान में है ही नहीं तो इस अवरोध को काटा कैसे जाए उचित निर्णा कैसे लिया जाए इसका एक ही मार गे अपने उत्तरदाइत्व का भान और अपनों से बड़ो के माप दंडो का भान विवा करने से पूर्व ये जानने ना आवश्यक है कि विवा केवल अपने प्रेम को पाने का मार नहीं है अपे तु विवा से जीवन का एक नया द्वार भी खुलता है और हर नए जीवन के साथ नए उत्तरदाइत भी होते हैं औ आपका दंपत्य जीवन आनन से भरा रहेगा और आपको कभी ये पस्तावा नहीं होगा कि आपने कोई अनुचितने नहीं लिया जब सागर का जल वाश्प बनकर उड़ता है तब वो हमें दिखाय नहीं देता मेग उस जल को अपने भीतर छिपा लेते हैं लंबी यात्रा करते हैं प्रयास करते हैं कि वो जल सदा उनके भीतर छिपा रहे परन्तु जब वायू का वेग उन्हें उड़ा कर किसी परवत से ले जाकर के टकरा देता है तब उन मेगों को बरसना ही पड़ता है चुकि यही नियती है यही प्रकरती है चुकि जल को सागर में जाकर मिलना ही है ठीक ऐसा ही हमारे साथ भी होता है हम सत्त अपने मन के मेगों में चाहे जितना छिपाने का प्रयास कर लें परन्तु समय की प्रियांधी उसे वास्तविक्ता के परवत से ले जाकर के टकरा कर, हमारे समक्ष ले ही आती है। जिस भय के कारण आप सत्त को सामने नहीं लेकर आना चाहिए। एक दिन वही भय हमारे समक्ष आकर खड़ा हो जाता है। और फिर हम लाचार हो जाते हैं। चुकि हमने उस भय का सामना करने की तयारी नहीं की होता है। इसलिए सत्त से भागे नहीं, उसे छिपाए भी नहीं, उसे स्विकार करें। भविश्य की बड़ी विपत्ती से बच जाएंगे। कभी कभी आप सब के जीवन में एक ऐसी विचित्र समस्य अवश्याती है कि शक्तिशाली के समक्ष मौन हो जाते। थे उस शक्तिशाली से विवाद करने से बचने के लिए आप मौन रह जाती है। मानता है, ऐसा करने से आप एक विवाद से बच जाते हैं, एक संखर्ष से बच जाते हैं, परन्तु ऐसा बचाओ, एक बड़े संखर्ष को जन दे देता है, कैसे हमारा मौन रहना, अंजाने में उसका समर्थन बन जाता है, और वो स्वयम को अधिक शक्तिशाली अनुखफ कर जाता है, और यहां से हमारा दमन प्रारंब हो जाता है, एक के बाद एक, हम अन्यायम, अंचाहे रूप से समलित होते चले जाते, तो इसका तोड़ क्या है, ये समझने के लिए ये जानना आवश्यक है, कि ऐसी कौन सी बात है, जो आपको विरोध करने से रोकती है, ये साम आपको रोकता है, हाँ, कभी-कभी भय आपकी सुरक्षा अवश्यक कर सकता है, परन्तु साथ-साथ ये भी जानना आवश्यक है, कि ये भय ही है जो आपको मौन भी रखता है, इसलिए अपने मन से भय को निकाले, और खुलकर अनीती का, अन्याय का विरोध कीजी, और फिर देखिएगा, आपका मन कितना मुक्त, कितना हलका अनुफ़ करेगा, सबके जीवन में ऐसा प्रसंग अवश्या आता है, कि सत्य कहने का निश्चे होता है रिदे में, किन्तु मुक्त से सत्य निकल नहीं पाता है, कोई भए मन को घेर लेता है, किसी घटना अथ्वा प्रसंग के बारे में बात करना, या फिर स्वयम से कोई भूल हो जाए उसके बारे में कुछ बोलना, क्या ये सकते हैं, नहीं, ये तो केवल तथ्य है, अर्थात, जैसा हुआ ता वैसा केवल बोल देना, समाने सी बात है, किन्तु कभी कभी उस तथ्य को बोलते हुए भी भए लगता है, कदाचित किसी दूसरे की भाबनाओं का विचार आता है मत, दूसरे को दुख होगा ये भए भी शब्दों को रोकता है, तो ये सकते क्या है, क्या हमने कभी विचार किया है, जब भए रहते हुए भी कोई सथ्य बोलता है तो वो सथ्य कहलाता है वास्तव में सथ्य कुछ और नहीं केवल निर्भयता का दूसरा नाम है और निर्भय होने का कोई समय नहीं होता क्योंकि निर्भयता आत्मा का स्वभाव है आर्थाट क्या प्तटे एक्षण सकते बोलने का अक्षण नहीं होता स्वेम विचार कीजिए शेष्चता का क्या अर्थ है शेष्चता का अर्थ है दूसरों से अधिक ज्यान प्राप्त करना अर्थात मुल्ले इस बात का नहीं कि स्वयम कितना ग्यान प्राप्त किया, मुल्ले इस बात का है कि प्राप्त किया हुआ ग्यान अन्ने लोगों से कितना आधिक है, अर्थात श्रेष्टता की एक्छा ग्यान प्राप्ती को भी एक स्पर्धा बना देती है, और स्पर्धा मे के लिए कोई शेष्ट नहीं रह पाता फिर वही असंतोश तीडा और संगर्ष जन्म लेटा है किन्तो कि शेष्ट बंने के बदले यदि उत्तम बनने का फ्रैतन करें तो क्या होगा उत्तम का अर्थ है कि जितना प्राप्त करने योगे हैं वो सब प्राप्त करना किसी से अधिक पाने की इख्छा से नहीं मात्र आत्मा की त्रिप्ती हे तु कुछ प्राप्त करना उत्तम के मार्क पर किसी अन्ने सिस्परधा नहीं होती स्वैम अपने आप सिस्परधा होती है अर्थात उत्तम बनने का प्रेत्न करने वाल का प्रैत्न करता है वो श्रेष्ट बने या ना बने उत्तम कभी नहीं बन पाता जपनों और पूर्वाभातों के अधार पर हम अविश्चे के सुख दुख की कलपना करते हैं अविश्चे के दुख कारण धूर करने के लिए हम आज योजना बनाते हैं किन्तु कल की संकट को आज निर्मूल करने से हमें लाप मिलता है या आनी पहुचती है ये प्रश्ट हम कभी नहीं करते हैं तक्ते तो ये है कि संकट और उसका निवारन ताथ जनते हैं व्यक्ति के लिए धी और तृष्टी के लिए भी नहीं आप अपने भूतकार का प्रण कीजिए ये थी हास को देखें आप तुरंथ ही ये जान पाएंगे कि जब जब संकट आता है तब तब उसका निवारन करने वारी शक्ती भी जन लेती यही तो जगत का चलन है वस्तत संकट ही शक्ती के जन का कारण है प्रते एक व्यक्ति जब संकट से निकलता है तो एक पद आगे बड़ा होता है अधिक जमकता है आत्म विश्वास से अधिक भरा होता है ना केवल अपने लिए अपर तू विश्व के लिए भी क्या यह सथे नहीं कि अफ्कात रखता संकट का जन हैं अफस्सर का जन अपने आपको बदलने का है अपने विचारों को उच्छाई पर करने का बर अपने आत्मा को बल्बान और ज्यान मंदित बनाने का जो यह कर पाता है उसे कोई संकट नहीं होता किन्तु जो यह नहीं कर पाता वो तो स्वयम एक संकट है विश्व के लिए विचार कीजिए कभी कभी कोई घटना मनुष्य के जीवन की सारी योजनाओं को तोड़ देती और मनुष्य उस आगहात को अपने जीवन का केंद्र मान लेता है पर क्या भविश्य मनुष्य की योजनाओं के आधार पर नर्मित होते हैं नहीं जिस प्रकार किसी उचे परवत पर सर्व प्रथम चड़ने वाला उस परवत की तलाई में बैठ कर जो योजना बनाता है क्या वही योजना उसे उस परवत की चोटी तक कहुँचाती है नहीं वाश्टव ने वो जैसे जैसे ऊपर चड़ता है वैसे वैसे उसे नहीं नहीं चुन्औजिया नहीं विडंब नाए नहीं अवरोज मिलते हैं सते एक पद पर वो अपने अगले पत का निड्ने करता सते हेक पत पर उसे अपनी योजनाओं को बदलना है कहीं पुरानी योजना उसे खाई में न ढखे वे वो परवत को अपने योगे नहीं बना पाता एवस द्वेम को परवत के योगे बना सकता है क्या जीवन के साथ भी ऐसा ही नहीं जब मनुष्य जीवन में किसी एक चुनौती को एक अवरोध को अपने जीवन का केंद्र मान लेता है अपने जीवन की गति को ही रोग देता है तो वो अपने जीवन में सफल नहीं बन पाता और ना ही सुख और स्कांती प्राप कर पाता और थाख जीवन को अपने योगे बनाने के बदले स्वेम अपने को जीवन के योगे बनाना ही चफलता और सुक्ता एक मात्र मा नहीं है कि स्वेम विचार कीजिए जीवन का हर रुक्षण निर्णे का अश्रण होता है प्रतेक पद पर दूसरे पद के विशे में कोई निर्णे करना ही पड़ता है और निर्णे निर्णे अपना प्रभाव छोड़ जाता है आज किये गए निर्णे भविश्य में सुख अत्वा दुख निर्मित करते हैं ना केवल अपने लिए अपने परिवार के लिए भी आने वाली पीडियों के लिए भी जब कोई दुविधा सामने आती है तो मन व्या अधिक्ता निर्णे हम दुविधा का उपाय करने के लिए केवल मन को शांत करने के लिए लेते हैं पर क्या कोई दौड़ते हुए भोजन कर सकता है नहीं तो क्या युद्ध से जूचता हुआ मन कोई योग्ये निर्णे ले पाएगा वास्तव में शांत मन से जब कोई निर्णे करता है तो अपने लिए सुखत भविष्ये बनाता है किन्तु अपने मन को शांत करने के लिए जब कोई निर्णे करता है तो वो व्यक्ती भविष्ये में अपने लिए काटो भरा व्रिक्ष लगाता है स्वयम विचार कीजिएगा जीवन ने आने वाले संघर्षों के लिए जब मनुष्य स्वयम को योग्य नहीं मानता जब उसे अपने ही बल पर विश्वास नहीं रहता तब वो सब गुणों को त्यार कर दुरगुणों को अपनाता है पस्तुता मनुष्य के जीवन में दुर्जंता जन ही तब लेती है जब उसके अंतर में आत्म विश्वास नहीं होता आत्म विश्वास ही अच्छाई को धारन करता है यह आत्म विश्वास है क्या? जब मनुष्य ये मानता है कि जीवन का संघर्ष उसे दुर्बर बनाता है तो उसे अपने उपर विश्वास नहीं रहता वो संघर्ष के पार जाने के बदले संघर्ष से छूटने के उपाय ढूनने लगता किन्तु जब वो ये समझता है कि ये संगर्ष उसे अधिक शक्ती शाली बनाते हैं ठीक जैसे व्यायाम करने से देह की शक्ती बढ़ती तो प्रते एक संगर्ष के साथ उसका उत्ताह बढ़ता है अर्थात आतों विश्वास और कुछ भी नहीं मन की फिती जीवन को देखने का दृष्टी कोण मात रह और जीवन का दृष्टी कोण तो मनुष्य के अपने वश्वे होता है स्वयन विचार कीजे पिता सदा ही अपने संतान के सुथ की कामना करते उनके भविश्य की चिंता करते रहते इसी कारण वर्ष्ट सदा ही अपने संतानों के भविश्य का मार्ग स्वयम निश्चित करने का फ्रेश्न करते रहते जिस मार्ग पर पिता स्वयम चला है जिस मार्ग के कंकर पत्थर को स्वयम देखा है मार्ग की छाया मार्ग की धूब को स्वयम जाना है उसी मार्क पर उसका फुत्र भी चले यही एक्षाय रहती है हर पिता के लिसन दे उत्तम भावना है यह किन्तु तीन प्रश्णों के उपर विचार करना हम भूल ही जाते कौन से प्रश्ण प्रधम प्रश्ण क्या समय के साथ प्रतेक मार्क बदल नहीं जाते क्या समय सदा ही नई चुनोतियों को लेकर नहीं आता तो फिर बीते हुए समय के अनुभव नई पीडी को किस प्रखार लाब दे सकते हैं दूसरा प्रश्ण क्या प्रतेक संतान अपने माता-पिता की छवी होता है हाँ संतानों को संतार तो अवश्य माता पिता देते हैं कि तू हीतर की शंता तो इश्वर देते हैं तो जस मार्क पर पिता को सफलता मिली है विश्वास है कि उसी मार्क पर उसकी संतानों को भी सफलता और सुख प्राप्थ होगा तीसरा प्रश्ट क्या जीवन के संघर्ष और चुनोतियां लाबकारी नहीं होती क्या प्रतेक नया प्रश्ट नेक नए उत्तर का द्वार नहीं खोलता तो फिर संतानों को नएने प्रश्टनों संघर्षों और चुनोतियों से दूर रखना ये उनके लिए लाब करना कहलाएगा या आनी पहुचाना अथार जिस प्रकार संतान के भविष्य का निर्मान करने के बदले उसके चरित्र का निर्मान करना श्रेश्ट है वैसे संतानों के जीवन का मार्ग निश्चित करने के बदले उन्हें नई संघश्चों के साथ जूजने के लिए मनों बल वज्ञान देना अधिक लाबदायक नहीं होगा तो आइम विचार कीजे मनुष्य की सबसे बड़ी दुर्बलता क्या होती है सूचि, धन, प्रेम, अहंकार मनुष्य की सबसे बड़ी दुर्बलता होती है उसके रहस से चाहे आप कितने भी शक्तिशाली क्यों ना, कितने भी प्रबल क्यों ना परंतु उसके रहस से उसके नाश की चाभी होती है इसलिए यदि प्रबल रहना है, शक्तिशाली रहना है, समर्थ रहना है तो अपने रहस्य को किसी को भी न बताए, ना मित्र को और ना ही शत्रू को, चुकि समय पढ़ने पर कब कौन शत्रू हो जाए, ऐसा कहना संभव नहीं, विभीशन को रावण के अमरित कुंड का ग्यात था, इसलिए प्रभुश्री राम रावण का वद करने में सफल हो सके, इसलिए उचित यही है, कि आप अपने रहस्य को स्वयम तक ही सीमित रखें, मनश्य जीवन की परिक्षा में सफल होने के लिए क्या नहीं करता है, वो परिश्रम करता है, दोड़ भाग करता है, और ये सब करने के पश्चाद भी जब उसका काम नहीं बनता, तो वो नकल कर है ना, तनिक लोटिए अपने बच्पन में, स्मरण कीजे अपने बच्पन की स्मृतियों का, क्या स्मरण हुआ, विध्याले में जब आप परिक्षा देने जाते थे, तो क्या होता था, आप ना से, परन्तु कोई ना कोई सफलता पाने के लिए नकल करता ही था, और उत्त मरीण भी हो जाता था, है ना, परंतु जीवन की परिक्षा ऐसी नहीं होती, नकल करने वाला सफल नहीं होता, तारण विध्याले में सब के प्रश्नपत्र एक होते था, परंतु जीवन के प्रश्नपत्र और उनकी कटनाई सब के लिए भिन होती, तो निश्चित रूप से उनके उत्तर भी भिन्न होंगे ना इसलिए यदि आपको जीवन में सफलता पानी है तो नकल ना कीजिए स्वयम के प्रश्णों का उत्तर स्वयम ढूंडी और सफलता आपकी ही होगी मनुश्य का जीवन हार और जीत विजय और पराजय सफलता और असफलता के मद्ध जूलता रहता है आपके साथ भी ऐसा होता होगा जब आप सफल होते किसी चुनौती पर विजय पाते है तो मन प्रसन्नता से आनंद के उपवन में जूमने लगता है और जब आप असफल होते है तब मन दुख और पीड़ा के सागर में डूबने लगता है परन्तु वास्तव में सफलता और असफलता है क्या तनिक ध्यान से सोचे ये केवल हमारी मनुस्थिती मात्र है हमारी पराजय तब नहीं होती जब हमारा शत्रू विजय पराप कर ले हमारी पराजय तब होती है जब हम पराजय स्विकार करें हम असफल तब नहीं होते है आप सबने बर्गत के व्रिक्ष को तो देखा ही होगा क्या आपको ग्यात है बर्गत के व्रिक्ष के बीज का आकार राई से भी छोटा होता है परंतु बर्गत का व्रिक्ष संसार के महाकाए व्रिक्षों में जाना जाता है जब उसका जन्म होता है तब उसमें वो जटाए वो शाखाए नहीं होती परंतु जैसे जैसे उसका विस्तार होता है जैसे जैसे वो अधिक शाखाओं का भार उठाता है, अधिक पत्तियों का सिर्जन करता है, वैसे वैसे उसकी शाखाए जटाए बनकर जड़ तक पहुँचती है, और इस व्रिक्ष को सहारा देती है, ये जीवन का बहुत महत्वपूर्ण पत है, बिना लोग लालच, चुब पकार रिकर, अन्य लोगों की सहायता करें, धीरे धीरे आपने जिनकी सहायता कि, वो आपकी सहायक बनते जाएं, आपकी जड़ों को और बलशाली बनाएंगे, आयू मान और आकार बढ़ाएंगे, सह जीवन, सहायता, और निश्काम कर्म आपको मृत्यू के पश्चात भी मरने नहीं देगा, आपको अमर रखेगा, हमारा शरीर प्रकृति का एक महान अविश्कार है, इससे जटल संग्रचना संसार में और कोई नहीं, हमारा शरीर जितना जटल है, यदि इसे ठीक से जाना जाए, तो इससे अधिक सरल ग्यान देने वाला और कोई नहीं, हमारे शरीर में पंच इंद्रिया होती हैं, जो हमें भाव, गण्र और वस्तुओं का बोध कराती हैं, हमारे पास आखे, नाखे, सपर्श के लिए तबचा है, कान है, और जीवा है, सबका भिन्ज भिन्कार है, आखों से देखना, कानों से सुनना, नतनों से स्वास लेना, त्वचा से स्पर्ष करने और जीवा से स्वाद लेने परंतु क्या आपने कभी सोचा कि प्रकृती ने हमें दो आखे दी दो नत्मे दी, दो कान दी स्पर्ष के लिए ये पूरा शरीर दी परंतु जीवा केवल एक दी ऐसा क्यूं? क्योंकि प्रकृती चाहती है कि हम देखे अधिक, सुने अधिक और ज्ञान अधिक अर्जित करें बोले कम चुकि अधिक वाचाल नाश को निमंतर्ण देता है स्मरन रखिएगा तेस सदा यही कहते आए कि यदि आगे बढ़ना है तो अपनों का साथ दो सत्य कहते हैं अपनों का साथ देना ही चाहिए परन्तु साथ देने से पूर्व ये अवश्य पहचालने ना चाहिए कि अपने है कौन क्या अपने वही होते हैं जिनके साथ हमारा रख संबंध होता है या अपने मित्र अपने वो होते हैं जो हमें सदकार के लिए प्रेदित करें हमें आगे बढ़ाएं हमारा साथ दे और वो जिनका साथ देने से समाज का नाश्च, धर्म की हानी हो वो सगे हो करके भी सगे नहीं होते इसलिए जब अपनों की परिभाशा का चुनाव करें तो उन्हें अपना माने जो आपका साथ दे उन्हें नहीं जो हमें अध्यान के मार्ग पर ले जाएं आप जिनसे प्रेम करते हैं सदा उनके समीप रहना चाहते हैं नहीं चाहते कि कभी अपनों से दूर होना पड़े बिछडना पड़े परंतू एक समय के पश्चार अपनों से दूर हो जाना उन्नती के लिए अवश्चक है आप माता पिता है यदि आप अपनी संतान के जीवन के हर पक पर उनका मार्क दर्शन करते रहेंगे तो आपके संतान स्वयम मार्क चुनना कैसे सीखेगी? मार्क के काटों से स्वयम को बचाना कैसे सीखेगी? इसे लिए एक समय के पश्चार अपनों से बनाए गई दूरी सदालाब दायक रहती है आज मैं आप सबको एक कथा सुनाता हूँ एक दिन प्राता हा एक व्यपारी अपने घर से निकला घर से निकलते ही एक बिल्ली ने उस व्यपारी का मार्क काट ते व्यपारी घबरा गया वो फिर से घर लोट गया और शुब घड़ी की प्रतीक्षा करने लगा और जब वो पुना अपने घर से निकला तब वो वाहन जा चुका था जिससे राजा तक पहुँच कर उसे भेड़ते नी थे राजा को भेट नहीं मिली राजा क्रोधित हो गए राजा ने उस व्यापारी का व्यापार बंद करवा दिया इस कारण व्यापारी क्रोधित होकर घर पर अपनी पत्नी से लड़ बैठा पत्नी अपने बच्चों समेत मैके वापस चली गए और उस व्यापारी की जीवन में यदी कुछ रह गया था तो केवल अंधकार और इन सब का कारण वो उस बिल्ली को मानता रहा जिसने उसका मार्ग काटा था। और राजा ने व्यपारी को अपना व्यपार बढ़ाने की अनुमती दी। श्वन आभूशन दी। जब व्यपारी घर पर पहुचा तो पत्नी को आभूशन और अपने बच्चों को देने के लिए वस्त्र थे उसके पास। हर और प्रसन्नता थी। समझ रहे हैं ना दोनों के साथ एक ही प्रकार की खटना हुई। परंतु दोनों की प्रतिक्रिया भिन थी। ऐसा ही हमारा जीवन भी है। हमारे जीवन में प्रारब्द का अपना स्थान है परंतु उससे कई अधिक महत्वपून। हमारी प्रतिक्रिया हमारे सोच का प्रभाव है। चुकि यही हमारे जीवन को आकार देते हैं। इसलिए अपनी सोच को सकारात्मक रखिए। आपका जीवन सदैव आनंद मैं। हम सभी अपने जीवन में कोई न कोई कार रे करते हैं। कार करते हैं तो ठकान की अनुभूती होती है। और यदि ठकान ना उत्रे तो कार करने का मन नहीं करता। हम आशा करते हैं कि कदाचित एक दिन में 24 के स्थान पर 26 घंटे होते तो अराम करने के लिए हमें और अधिक समय मिल जाता। हमें ऐसा अनुभव होता है कि हम बहुत अधिक कार कर रहे हैं। है ना। परन्तु क्या आपने गभी सोचा कि जो लोग संसार में सफल हैं उनके पास भी सफल होने के लिए दिन में केवल 24 घंटे थे। तो फिर वो सफल क्यों है। इसका एक छोटा सा रहस्य है। वो वो कारे चुनते हैं जो उन्हें प्रिये जिसे करने में उन्हें आनंद आता है। उन्हें लगता ही नहीं कि वो कार कर रहे हैं उन्हें लगता है कि वो प्रतिफल आनंद मना रहे हैं और जब आप आनंद मनाते हैं तो ठकान कैसी है इसलिए यदि आप जीवन में कोई भी कारे करें तो वो आपके मन को भाना चाहिए या जो कारे आप कर रहे हैं उसे अपने मन को भा देने दो सफलता आपको मिलेगी कभी सोचा है हमारा जीवन भी उस रेत की घड़ी की भाती है जो रेत मीचे गिर चुकी है वो हमारा अतीत है जो अब भी उपर है वो हमारा आने वाला भविश्य है और वर्तमान ये संकुचित स्थल है जहां से धीरे धीरे करके रेत गिर रही है अर्थाद हमारे पास जीने के लिए यही एक शन है उसका उपयोग कैसे करना है ये हमपर निर्भर करता है जो बीट गया उसका दुख मनाना है या जो भविश्य में होने वाला है उसकी प्रतीक्षा में क्रोध करना है सब कुछ करने के लिए यही एक शन है प्रसन रहना है तो उसके लिए भी यही एक पल है प्रतीक्षा करते रहोगे तो ये पल भी भूत काल में बदल जाएगा इसलिए आनंद के लिए परुकार के लिए प्रतीक्षा ना कीजिए आपके पास जो पल है उनका भरभूर सा दुप्योग कीजिए चुकि इस घड़ी को पलटकर आप फिर से समय अविश्य गिन सकते हैं परन्तु अपना बीता हुआ समय आप वापस नहीं लोटा पाएंगे मनुष्य भी बड़ा विचित्र प्राणी है अपनों से नीचे के अस्तर के लोगों को वो हे दृष्टी से देखता है उनका उपहास उड़ाता है उनसे बार बार कहता है कि तुम्हारा कुछ नहीं हो सकता तुम भविश्य में कुछ नहीं कर पाओगे जब मनुष्य के पास धन संपत्ती मान होता है तो वो दूसरों का आदर नहीं करता परन्तु वो एक बात भूल जाता है कि उससे भी अधिक शक्तिशाली कोई अस्तित्व में है और वो है समय काल काल अपना चक्र कब बदलेगा ये कोई नहीं जानता कोईला भी समय के साथ साथ हीरे में परिवर्थित हो जाता है इसलिए जीवन में कभी भी किसी का भी उपहास नहीं उड़ाना चाहिए गर्भ अभिमार और अहंका ये तीनों सुनने में एक जैसे लगते हैं परन्तु तीनों का अर्थ भिन होता है और परिणाम भी तीनों का आरंब प्रेम से होता है स्वयम से प्रेम परिश्रम हमारे मन में गर्व को जन देता है और सफलता अभिमान जगाती है यहां तक ठीक है परन्तु जब ये भावना अहंकार बन जाती है तब वो समस्या बन जाती है चुकि सबसे बुरा अंद अहंकारी का ही होता है परन्तु मनुश्य के लिए पहली यही है कि पहचाना कैसे जाए कि अहंकार जग गया है और उसका तमन अवश्यक है इसका उत्तर मैं नहीं आपका मन देगा जब तक आप स्वयम से प्रसन है जब तक आप सबसे उचा उठने का प्रयास कर रहे हैं तब तक ठीक है परन्तु जब आपके मन में दूसरों को नीचा समझने का भावा जाए तो सावधान हो जाईए चुकि यही अहंकार है जो वास्तव में आपको हीन कर रहा है आज मैं आप सब को एक कहानी सुनाता हूँ एक दिन गोखुल में दो व्यापारी आए एक व्यापारी शहद का था बड़ा मीठा शहद था उसका परंत वो गोखुल में टिक नहीं पाया उसके व्यापार ने घाटा खाया और शीग्र ही वो गोखुल छोड़कर चला गया और दूसरा व्यापारी मिर्च का था पहले दिन वो एक पोटली लाया और दूसरे ही दिन वो पूरी बैल गाड़ी भर कर लाया और धीरे धीरे पूरी मतुरा में उसकी धाक चम गए मुझे बड़ा अश्चरे हुआ तो मैंने बाबा से पूछा कि ऐसा क्यों कि एक मीठे शहद का व्यापारी कंगाल हो गया और एक मिर्च का व्यापारी धीरे धीरे नगर सेथ बन गया बाबा मुस्कुराए और उन्होंने कहा कि मीठी बोली बोलने वाले की तीखी मिर्च भी बिख जाती है और जो कड़वी बोली बोलता है उसका मीठा शहद भी नहीं बिखता वाँ कितने उत्तम विचार है उनके और उचित ही है मनुष्य अपने जीवन में सदैव अपने वचनों से उठता है और अपने वचनों से ही गिरता है इसलिए अपने जीवन में सदैव मीठी बोली बोलने का प्रयास कीजिए आपका जीवन सरल हो जाएगा मनुष्य की सबसे बड़ी दुरबलता क्या होती है सूची, धन, प्रेम, अहंकार मनुष्य की सबसे बड़ी दुर्बलता होती है उसके रहस से चाहे आप कितने भी शक्तिशाली क्यों नहूं, कितने भी प्रबल क्यों नहूं परन्तु उसके रहस से उसके नाश की चाभी होती है इसलिए यदि प्रबल रहना है, चक्तिशाली रहना है, समर्थ रहना है तो अपने रहस्य को किसी को भी न बताए ना मित्र को और ना ही शत्रू को क्योंकि समय पढ़ने पर कब कौन शत्रू हो जाए ऐसा कहना संभव नहीं विभीशन को रावण के अमरित कुंड का ग्यात था इसलिए प्रभूश्री राम रावण का वद करने में सफल हो सके इसलिए उचित यही है कि आप अपने रहस्य को स्वयम तक ही सीमित रखें युवा अवस्था भी हमारे जीवन का कितना सुन्दर काल होता है न पाहू में बल मन में कुछ बड़ा कर जाने की चाह आखों में भविश्य के सुन्दर और गुमल सपने और इसी अवस्था में मनश्य के भीतर बनपता है प्रेम किसी को देख कर उस पर मन मोहित हो जाता है और फिर मनुष्य अपना सब कुछ उस पर निवचावर कर देना चाहता है फिर प्रेम की परिनिती होती है विवाह में क्यूं? सब को अपने खटे मीठे संस्मरण स्मरण हो आए न परंतु यहीं से अधिक्तर माता पिता और संतान के मद्ध विचारों का विरोध प्रारंब हो जाता है संतान को लगता है कि उसका चुना जीवन साथी ही उसके लिए उप्युक्त है और माता पिता को लगता है कि संतान अंजाने में भूल कर रही है संतान का तर्क होता है कि उसे विवा किससे करना है यह उसका अधिकार है और माता पिता का तर्क यह होता है कि अब भी जीवन साथी चुनने की समझ संतान में है ही नहीं तो इस अवरोध को काटा कैसे जाए उचित निर्णा कैसे लिया जाए इसका एक ही मार गया अपने उत्तरदाइत को का भान और अपनों से बड़ों के माप्दंडों का भान विवा करने से पूर ये जालनेना आवश्यक है कि विवा केवल अपने प्रेम को पाने का मार नहीं है अपे तु विवा से जीवन का एक नया द्वार भी खुलता है और हर नए जीवन के साथ नए उत्तरदायत भी होते हैं और यदि इन उत्तरदायत को को समझ कर निर्ने लिया जाए तो विश्वास कीजिए आपका दमपत्य जीवन आनन से भरा रहेगा और आपको कभी ये पश्तावा नहीं होगा या आपने कोई अनुचितने नहीं लिया जब सागर का जल वाश्प बनकर उड़ता है तब वो हमें दिखाए नहीं देता मेग उस जल को अपने भीतर छिपा लेते हैं लंबी यात्रा करते हैं प्रयास करते हैं कि वो जल सदा उनके भीतर छिपा रहे परन्तु जब वायू का वेग उन्हें उड़ा कर किसी परवत से ले जाकर के टकरा देता है तब उन मेगों को बरसना ही पड़ता है चुकि यही नियती है यही प्रकरती है चुकि जल को सागर में जाकर मिलना ही है ठीक ऐसा ही हमारे साथ भी होता है हम सत्त अपने मन के मेगों में चाहे जितना छिपाने का प्रयास कर ले परन्तु समय की आंधि उसे वास्तविक्ता के परवत से ले जाकर के टकरा कर हमारे समक्ष ले ही आती है जिस भई के कारण आप सत्त को सामने नहीं लेकर आना चाहे एक दिन बही भय हमारे समक्ष आकर खड़ा हो जाता है और फिर हम लाचार हो जाते हैं चुकि हमने उस भय का सामना करने की तयारी नहीं की होता है इसलिए सत्त से भागे नहीं उसे छिपाए भी नहीं उसे स्विकार करें भविष्च की बड़ी विपत्ती से बच जाएंगे कभी कभी आप सब के जीवन में एक ऐसी विचित्र समस्या अवश्याती है कि शक्तिशाली के समक्ष मौन हो जाए योश शक्तिशाली से विवात करने से बचने के लिए आप मौन रह जाते हैं मानता हूँ ऐसा करने से आप एक विवात से बच जाते हैं एक संघर्ष से बच जाते हैं परन तु ऐसा बचाओ एक बड़े संघर्ष को जन दे देता है कैसे? हमारा मौन रहना अंजाने में उसका समर्थन बन जाता है और वो स्वयम को अधिक शक्तिशाली अनुफ़फ करता है और यहां से हमारा दमन प्रारंब हो जाता है एक के बाद एक हम अन्यायम अंचाहे रूप से समलित होते चले जाते तो इसका तोड़ क्या है? यह समझने के लिए यह जानना आवश्यक है कि ऐसी कौन सी बात है जो आपको विरोध करने से रोकती है यह सामने वाले की शक्ति नहीं जो आपको रोकती है यह आपके भीतर छिपा भय है जो आपको रोकता है हाँ कभी कभी भय आपकी सुरक्षा आवश्यक कर सकता है परन्तु साथ साथ ये भी जानना आवश्यक है कि ये भै ही है जो आपको मौन भी रखता है इसलिए अपने मन से भै को निकाले और खुल कर अनीती का अन्याय का विरोध कीजी और फिर देखिएगा आपका मन कितना मुख्ट कितना हलका अनुभब करेगा तब के जीवन में ऐसा प्रसंग अवश्यक आता है कि सत्य कहने का निष्टे होता है रिदे किन्तु मुख्ट से सत्य निकल नहीं पाता कोई भए मन को घेर लेता है किसी घटना अथ्वा प्रसंग के बारे में बात करना या फिर स्वयम से कोई भूल हो जाए उसके बारे में कुछ बोलना क्या ये सत्य है नहीं ये तो केवल तथ्य है अर्थात जैसा हुआता वैसा केवल बोल देना समाने सी बात किन्तु कभी कभी उस तथ्य को बोलते हुए भी भए लगता है कदाचित किसी दूसरे की भावनाओं का विचार आता है मन दूसरे को दुख होगा ये भए भी शब्दों को रोपता है तो ये सत्य क्या है क्या हमने कभी विचार किया है जब भए रहते हुए भी कोई तथ्य बोलता है तो वो सत्य कहलाता है वास्तव में सत्य कुछ और नहीं केवल निर्भायता का दूसरा नाम और निर्भय होने का कोई समय नहीं होता क्योंकि निर्भयता आत्मा का स्वभाव है अर्थाज क्या प्ते एक्षण सत्य बोलने का अक्षण नहीं होता स्वेम विचार कीजिए शेश्चता का क्या अर्थ है शेश्चता का अर्थ है दूसरों से अधिक ज्यान प्राप्त करना अर्थाथ मुल्ले इस बात का नहीं कि स्वेम कितना ज्यान प्राप्त किया मुल्ले इस बात का है कि प्राप्त किया हुआ ग्यान अन्ने लोगों से कितना आधिक है अर्थात शेष्टता की एक्छा ज्यान प्राप्ति को भी एक स्पर्धा बना देती है और स्पर्धा में वजय अंतिम कभ होती है कुछ समय के लिए तो शेष्ट बना जा सकता है किन्तु सदा के लिए कोई शेष्ट नहीं रह पाता फिर वही असंतोष, तीडा और संघर्ष जन्म लेता है किन्तु शेष्ट बनने के बदले यदि उत्तम बनने का प्रेत्न करें तो क्या होगा? उत्तम का अर्थ है कि जितना प्राप्त करने योग्ये है वो सब प्राप्त करना किसी से अधिक पाने की इक्षा से नहीं मात्र, आत्मा की त्रिप्ती है तो कुछ प्राप्त करना उत्तम के मार्ग पर किसी अन्य सिस्परधा नहीं होती स्वयम अपने आप से स्परधा होती है अर्थात उत्तम बनने का प्रेत्न करने वाले को देर अबेर सारा ग्यान प्राक्थ हो जाता है बिना प्रेत्न के ही वो श्रेष्ट बन जाता है किन्तु जो श्रेष्ट बनने का प्रेत्न करता है वो श्रेष्ट बने या ना बने उत्तम कभी नहीं बन पाता जखनों और पूर्व अभासों के आधार पर हम भविष्चे के सुख दुख की कलपना करते हैं भविष्चे के दुख का कारण धूर करने के लिए हम आज योजना बनाते हैं किन्तु तल की संकट को आज निर्मूर करने से हमें लाप मिलता है या आनी पहुचती है ये प्रश्ट हम कभी नहीं करते हैं तक्ते तो ये है कि संकट और उसका निवारन साथ दंते हैं जखती के लिए धी और तृष्टी के लिए भी नहीं आप अपने भूत का परण कीजिए ये धिहास को देखे आप तुरंथ ही ये जान पाएंगे कि जब जब संकट आता है तब तब उसका निवारन करने वाली शक्ती भी जन लेती यही तो जगत का चलन है वस्तत संकट ही शक्ती के जन का कारण है प्रतेक विक्ती जब संकट से निकलता है तो एक पद आगे बड़ा होता है अधिक जमरता है आत्म विश्वास से अधिक भरा होता है ना केवल अपने लिए अपितु विश्व के लिए भी क्या ये सत्य नहीं वास्तव में संकट का जन में है एक अफस्तर का जन अपने आपको बदलने का अप्द अपने विचारों को उचाई पर करने का अप्द अपनी आत्मा को बलवान और ज्यान मंदित बनाने का जो ये कर पाता है उसे कोई संकट नहीं होता किन्तु जो ये नहीं कर पाता वो तो स्वय में संकट है विश्व के लिए विचार कीजिए कभी कभी कोई घटना मनुष्य के जीवन की सारी योजनाओं को थोड़ देती और मनुष्य उस आगहात को अपने जीवन का केंद्र मान लेता पर क्या भविश्य मनुष्य की योजनाओं के आधार पर नर्मित होते हैं नहीं जिस प्रकार किसी उचे परवत पर स्थर्व प्रथम चड़ने वाला उस परवत की तलाई में बैठकर जो योजना बनाता है क्या वही योजना उसे उस परवत की चोटी तक पहुँचाती है नहीं वास्तव ने वो जैसे जैसे उपर चड़ता है वैसे वैसे उसे नहीं नहीं सुनातियां नहीं न्याई विडमबनाए नहीं अव्रोज मिलते हैं सपिक प्रवत पर वो अपने अगले पत का निड़ने करता जतेग पद पर उसे अपनी योजनाओं को बदलना पड़ता है। कहीं पुरानी योजना उसे खाई में न ढखे वे। वो परवत को अपने योग्य नहीं बना पाता। येवल ज्वेम को परवत के योग्य बना सकता है। क्या जीवन के साथ भी ऐसा ही नहीं। जब मनुष्य जीवन में किसी एक चुनाथी को एक अभरोत को अपने जीवन का केंद्र मान लेता है। अपने जीवन की गती को ही रोग देता है, तो वो अपने जीवन में सफल नहीं बन पाता और ना ही सुख और स्टान की प्राप कर पाता। और ठाक, जीवन को अपने योग्य बनाने के बदले, स्वैम, अपने को जीवन के योग्य बनाना ही, टफलता और सुक्ता एक मात्र मार्ग नहीं, स्वैम विचार कीजे, जीवन का हर उक्षण निर्णे का शण होता है, प्रतेक पद पर दूसरे पद के विशे में कोई निर्णे करना ही पड़ता है, और निर्णे, निर्णे अपना प्रभाव छोड़ जाता है, आज किये गए निर्णे, भविश्य में सुख, अत्वा, दुख निर्मित करते हैं, ना केवल अपने लिए, अपने परिवार के लिए भी, आने वाली पीडियों के लिए भी, जब कोई दुविधा सामने आती है, तो मन व्याकुल हो जाता है, अनिष्य से भर जाता है, निर्णे का वोक्षन युद बन जाता है और मन बन जाता है युद भूमी, अधिक्तर निर्णे हम दुविधा का उपाय करने के लिए ने, केवल मन को शान्त करने के लिए लेते हैं, पर क्या कोई दौडते हुए भोजन कर सकता है, नहीं, तो क्या युद से जूचता हुआ मन, कोई योग्य निर्णे ले पाएगा, वास्तव में, शान्त मन से जब कोई निर्णे करता है, तो अपने लिए सुखद भविष्य बनाता है, किन्तु, अपने मन को शान्त करने के लिए जब कोई निर्णे करता है, तो वो वेक्ती भविष्य में अपने लिए काटो भरा व्रिक्ष लगाता है, स्वयम विचार कीजिएगा जीवन में आने वाले संघर्षों के लिए जब मनुष्य स्वयम को योग्य नहीं मानता जब उसे अपने ही बल पर विश्वास नहीं रहता तब वो सब गुड़ों को त्यार कर दुरगुडों को अपनाता है पस्तिता मनुष्य के जीवन में दुर्जंता जन भी तब लेती है जब उसके अंतर में आत्म विश्वास नहीं होता आत्म विश्वास ही अच्छाई को धारन करता है यह आत्म विश्वास है क्या? जब मनुष्य ये मानता है कि जीवन का संघर्ष उसे दुर्बर बनाता है तो उसे अपने उपर विश्वास नहीं रहता वो संघर्ष के पार जाने के बदले संघर्ष से छूटने के उपाय ढूडने लगता किन्तु जब वो ये समझता है कि ये संघर्ष उसे अधिक शक्ती शाली बनाते है ठीक जैसे व्यायाम करने से देह की शक्ती बढ़ती तो प्रतेक तंघर्ष के साथ उसका उत्ताह पड़ता अर्थाथ आत्व विश्वास और कुछ भी नहीं मन की स्थिती जीवन को देखने का दृष्टी कोण मात रह और जीवन का दृष्टी कोण तो मनुष्य के अपने वश में होता है स्वयन विचार कीजे